दोस्तों, नया साल 2024 शुरू होने वाला है और इससे पहले सरकार की ओर से कुछ नोटिस जारी किए गए हैं। कुछ काम ऐसे हैं जो आपको 31 दिसंबर से पहले निपटा लेने हैं। आधार कार्ड से लेकर demat account, bank locker, bank FD समेत टोटल 10 ऐसे काम हैं जो आपको 31 दिसंबर से पहले निपटाने हैं, वरना 1 जनवरी के बाद आपको काफ़ी परेशानी हो सकती है। अगर आप गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम का इस्तेमाल करते हैं तो आप नहीं कर पाएंगे 31 दिसंबर तक अगर आप ये काम नहीं करते हैं तो। यूपीआई पेमेंट को लेकर एनपीसीआई की तरफ से भी ये बड़ा निर्णय लिया गया। 31 दिसंबर के बाद इन यूपीआई नंबर को बंद कर दिया जाएगा। उससे पहले आपको एक काम करना है। कौन सा काम करना है ये मैं आप लोगों को आगे बताऊंगी। वहीं और भी कई सारे ऐसे काम हैं दोस्तों, पैसों से जुड़े हैं, जिनका सीधा असर आपकी जेब पर पड़ने वाला है। तो आइए जानते हैं एक एक करके सभी 10 बड़े कामों को जिनका हर हाल में आपको कंप्लीट करना ही है, वरना आपके साथ साथ आपके परिवार वालों को भी काफ़ी दिक्कतें आ सकती हैं। क्योंकि जब भी नया साल शुरू होता है तो सरकार की तरफ से कुछ नई प्लानिंग बनाई जाती है, नई योजना लाई जाती है, कई पुरानी योजनाओं को ख़त्म किया जाता है, कई सारे नए नियम लागू किए जाते हैं। तो उससे पहले ही सरकार ने इस बार सभी देशवासियों के ये हिदायत जारी की है कि 31 दिसंबर से पहले आपको ये फिनिश करना है। चलिए सबसे पहले काम देखिए, आप 31 दिसंबर तक डीमैट अकाउंट में नॉमिनी ऐड कर लें। ऐसा नहीं करने पर आपका डीमैट अकाउंट फ्रीज हो जाएगा, लॉक हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, अगर आप इस स्टॉक मार्केट वगैरह में निवेश करते हैं, म्यूचुअल फंड वगैरह में पैसा लगाते हैं तो आपने डीमैट अकाउंट खोल रखा होगा। सभी डीमैट अकाउंट होल्डर्स के लिए एसईबीआई की तरफ से ये निर्देश जारी किया गया है और 31 दिसंबर तक की मोहलत दी गई है कि किसी भी तरह आप अपने डीमैट अकाउंट में नॉमिनी ऐड कर सकते हैं। इसकी कुछ प्रोसेस भी आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। यहाँ पर कंप्लीट 5 स्टेप दिए गए हैं, इनको भी फॉलो कर सकते हैं आप नॉमिनी ऐड करने के लिए। दोस्तों, अगला अपडेट है किसान भाई लोगों के लिए। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना को लेकर किसान के लिए फसल बीमा में आवेदन करने की लास्ट तारीख 31 दिसंबर ही है। तो किसान गेहूं, चना इन फसलों को जोखिम से बचाने के लिए बीमा कर सकते हैं। हालांकि कई राज्यों में किसानों को अभी तक भी पिछले खराब फसलों का मुआवजा नहीं मिला, तो इससे किसानों में भी रोष देखा जा रहा है। लेकिन कुल मिलाकर ध्यान दें, रबी की फसलों के लिए किसान फसल बीमा योजना की आखिरी तारीख 31 दिसंबर है। आप गूगल में सिंपली सर्च करोगे प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना तो आपको ये पहले ही पोर्टल में मिल जाएगा। P M F B Y dot government dot in.
इस पोर्ट्रेट पर जाओगे तो आपको यहाँ सारे ऑप्शन मिल जाएँगे। चलिए अगला अपडेट देखिए। भारतीय स्टेट बैंक एसबीआई के ग्राहकों के लिए एक शानदार खबर है। सस्ते में होम लोन लेना चाहते हैं आप तो 31 दिसंबर तक इस ऑफर का फायदा ले सकते हैं। State bank of India SBI की ओर से होम लोन पर ये ऑफर निकाला गया। दोस्तों, जिनकी आखिरी तारीख 31 दिसंबर है, अब इसमें आपको कितनी छूट मिल रही है? आपको जीरो दशमलव पैंसठ प्रतिशत तक का सीधा डिस्काउंट दे रहा है एसबीआई और आपकी सिबिल स्कोर के अकॉर्डिंग अलग अलग छूट दी जा रही है। ये लिस्ट आप देख सकते हैं कि अगर आपका सिबिल स्कोर इतने से इतने के बीच में है तो आपको एसबीआई के होम लोन पर ब्याज दरों में अभी कितनी छूट मिल रही है, कितने प्रतिशत की छूट मिलेगी, तो यहाँ कंप्लीट लिस्ट आप देख सकते हैं। चलिए अगला बड़ा महत्वपूर्ण अपडेट है, एक जनवरी 2024 के बाद बंद हो जाएगा आपका गूगल पे, पेटीएम, फोन पे वगैरह सबकी यूपीआई आईडी। इसके पीछे कारण क्या है? तो दरअसल एनपीसीआई की ओर से आदेश जारी किया गया है कि एक साल से निष्क्रिय यूपीआई आईडी को बंद किया जाएगा। एक साल से निष्क्रिय का मतलब ऐसे लोग जिन्होंने अपनी यूपीआई अकाउंट में पिछले एक साल से कोई भी ट्रांजैक्शन नहीं किया है, मतलब आपने एक रुपये का भी कहीं लेन देन नहीं किया, ना ही कोई रिचार्ज किया, नहीं किसी को पैसे ट्रांसफ़र किए, नहीं आपने खाते में पैसे आए, बस अपने यूपीआई आईडी बनाई है, उसके बाद एक साल हो गया कोई भी लेन देन नहीं हुआ, तो ऐसे में अब एक जनवरी के बाद आपकी यूपीआई आईडी बंद हो जाएगी। अगर आप बंद होने से बचाना चाहते हैं तो आपको 31 दिसंबर से पहले कुछ ना कुछ ट्रांजैक्शन करना है। भले आप एक रुपये किसी को भेज दीजिए या किसी को बोल दीजिए कि मेरे अकाउंट में एक रुपये डाल दो, एक रुपये तो हर कोई दोस्त भी डाल देगा, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। तो इससे क्या होगा, फिर से आपको एक साल तक की और छुट्टी मिल जाएगी 2025 तक, वरना दोस्तों आपकी यूपीआई आईडी बंद हो जाएगी। एक बार तो फिर चालू करने में काफ़ी दिक्कतें आ सकती हैं। तो इसीलिए 31 तारीख से पहले पहले कोई भी छोटा बड़ा ट्रांजैक्शन ज़रूर कर लें। अब दोस्तों बैंकिंग न्यूज़ से अगला बड़ा अपडेट है, जल्दी बंद होने वाली ये पांच स्पेशल एफडी की स्कीम भी है। कई सारे अलग अलग बैंकों की तरफ से दोस्तों स्पेशल एफडी स्कीम निकाली गई, जिनकी लास्ट डेट भी 31 दिसंबर ही है। अभी इन एफडी पर आपको तगड़ा ब्याज मिलना है, क्योंकि ये नाम ही आप समझ पा रहे होंगे, स्पेशल एफडी स्कीम जो विशेष योजना के तहत ही निकाली गई है। देखिए आप किन किन बैंकों की स्कीम है। नंबर वन, एसबीआई की अमृत कलश स्कीम, इसमें अभी सीनियर सिटीजन को साढ़े सात प्रतिशत से भी ज़्यादा ब्याज मिल रहा है एफडी पर, लेकिन इनकी लास्ट डेट डेडलाइन जो है वो है इकतीस दिसंबर तक। तब तक आप एसबीआई योनो ऐप के ज़रिए भी इस एफडी में निवेश कर सकते हैं या एसबीआई ब्रांच के ज़रिए भी फॉर्म भर सकते हैं। दूसरी स्कीम है दोस्तों आईडीबीआई बैंक की स्पेशल एफडी स्कीम। इसमें दो अलग अलग टाइम पीरियड की एफडी स्कीम निकाली गई है, जिस पर आपको अधिकतम सात दशमलव साठ से सात दशमलव पचहत्तर प्रतिशत तक ब्याज मिल रहा है और इसकी भी एफडी की लास्ट डेट 31 दिसंबर 2023 ही है। और तीसरा बैंक एक और एफडी पर ऑफ़र दे रहा है, इंडियन बैंक की स्पेशल एफडी स्कीम, जिस पर भी अधिकतम सात दशमलव पाँच प्रतिशत और सीनियर सिटीजन के लिए तो आठ फ़ीसदी तक ब्याज ऑफ़र किया जा रहा है और इंडियन बैंक की स्पेशल एफडी में भी आप 31 दिसंबर तक निवेश कर सकते हैं। अगला अपडेट देखिए, आप स्टूडेंट छात्राओं के लिए खबर है। ऑनलाइन आवेदन 31 दिसंबर तक कर पाएँगे। राजस्थान बोर्ड के टॉप 20 परसेंटाइल की श्रेणी वाले छात्र इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। राजस्थान में छात्रवृत्ति योजना के लिए कला, वाणिज्य, विज्ञान अलग अलग क्षेत्र के नियमित कॉलेज विद्यार्थी योजना के पात्र होंगे। राजस्थान बोर्ड के वो छात्र जो वर्ग में टॉप 20 परसेंटाइल की श्रेणी में आते हैं, वो सभी इनके लिए अप्लाई कर पाएँगे। तो ये छात्रवृत्ति के लिए ऑनलाइन फॉर्म 31 दिसंबर तक भरे जाएँगे। अब अगली खबर देखिए, आप राशन कार्ड धारकों के लिए बड़ी खबर है। 31 दिसंबर तक आधार कार्ड के साथ राशन कार्ड की केवाईसी कंप्लीट कर ले, वरना लाभार्थी सूची से आपका नाम कट जाएगा। सीधा सिंपल ये कि राशन की दुकान पर जाकर आपको अपना आधार कार्ड जमा कराना है, फोटो कॉपी देनी है। चलिए दोस्तों, अगला अपडेट है बैंक लॉकर को लेकर। कुछ नए नियम जारी किए गए हैं। अगर आपने भी किसी भी बैंक में लॉकर ले रखा है तो अकाउंट में पैसे रखने से पहले आरबीआई का ये नया नियम जान लीजिए, वरना आपकी जेब खाली हो सकती है। एक जनवरी 2024 से ही आरबीआई बैंक लॉकर के नियमों को बदलने जा रहा है। उससे पहले आपको कुछ काम है जब निपटाने हैं। अगर आपको 31 दिसंबर 2022 से पहले बैंक लॉकर एग्रीमेंट पर साइन किया है, यानी कि उससे पहले किसी से बैंक लॉकर लिया है, तो अब आपको एक बार फिर से रिवाइज एग्रीमेंट पर साइन करने की ज़रूरत पड़ेगी और ये साइन जमा कराने की अंतिम तारीख 31 दिसंबर ही है। अब बैंक से जुड़ा एक और अपडेट ये भी है कि पंजाब नेशनल बैंक ने अपने ग्राहकों को ज़रूरी है मैसेज भेजो और कहा कि 18 दिसंबर तक आपको बैंक में केवाईसी कंप्लीट करनी है, वरना आपका अकाउंट डीएक्टिवेट हो जाएगा। तो पंजाब नेशनल बैंक की ब्रांच में जाकर आधार कार्ड, पैन कार्ड भी जमा करवाने आपको ठीक है। आधार कार्ड को लेकर भी उदय की तरफ से एक अपडेट है। 14 दिसंबर से पहले आप फ्री में आधार कार्ड अपडेट की सुविधा का फायदा ले सकते हैं। जिन जिन भी लोगों के आधार कार्ड को बने हुए 10 साल से ऊपर हो चुके हैं, उन सबको अपने आधार कार्ड की बायोमेट्रिक अपडेट करनी पड़ेगी। अब कुछ और अपडेट देखिए दोस्तों। उत्तर प्रदेश में 15 से 31 दिसंबर तक चलेगा सड़क सुरक्षा पखवाड़ा।
सड़क दुर्घटनाओं में कमी लाने के लिए मकसद से यूपी सरकार की तरफ से नए साल 1 जनवरी 2024 तक यानी 31 दिसंबर की रात तक ये सड़क सुरक्षा पकड़ावा चलाया जाएगा। और यहाँ तक कि यूपी की योगी सरकार ने तो ये भी निर्देश जारी किया है, अब अगर आप उत्तर प्रदेश में गाड़ी चलाते समय ट्रैफिक रूल्स को तोड़ते हैं और तीन बार से ज़्यादा बार अगर आपकी गाड़ी का चालान कट जाए तो आपका ड्राइविंग लाइसेंस भी सीधा कैंसिल कर दिया जाएगा। दोस्तों, दिल्ली वासियों के लिए एक महत्वपूर्ण न्यूज़ है। 31 दिसंबर तक आप अपना संपत्ति का यूपिक कार्ड ज़रूर बनवा लें, नहीं तो नगर निगम की तरफ से कार्यवाही की जाएगी। अगला अपडेट है कि परीक्षाओं के बाद नहीं होगी छुट्टी, 31 दिसंबर तक चलेंगी स्कूल। बच्चों की परफॉर्मेंस में सुधार लाने के लिए हिमाचल प्रदेश शिक्षा विभाग की तरफ से स्कूलों के लिए नया नियम लागू किया। अब जो एग्जाम होंगे, बोर्ड एग्जाम वगैरह, उस दौरान में स्कूल चालू रहेंगे। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। आप भी अपने ये काम 31 दिसंबर से पहले कंप्लीट कर लें। तो दोस्तों, अगर आपको आज की ये जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।